उत्तर पर्देश के व्रिंदावन के बारे में आपने जरूर सुना होगा और आप वहां गए भी होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि बिहार में भी एक व्रिंदावन है हाला कि इस व्रिंदावन का जुराव भगवान स्री क्रिस्न से नहीं है बल्कि एक विसाल आम के बगीचे से है जो बिहार के सहरसा जिले में व्रिंदावन के नाम से मसूर है सहरसा जिले के सिम्री बक्तियारपूर और बिहरा पच्छगचिया इलाके में एक विसाल आम का बगीचा विरिंदवन के नाम से मसूर है इस आम के बगीचे में पंदरे सो से सोले सो विभिन आम के पेर लगे हुए हैं इसमें हर साल जरदालू, मालदो, बंबई समेत कई किस्म के आम होते हैं यहां का आम देखने में खूबसूरत, खुस्बू से भरा और स्वाद में लाजवाब यानि खूबसूरती खुस्बू और स्वाद का संगम है यहां का आम सहरसा और आसपास के अनजिलों में ही नहीं बलकि बिहार से बाहर भी खूब पसंद किया जाता है यह बताएए आप लीज पर किसान को जो है आम करदे हैं क्या इससे फैदा होता है और अनज किसान को इससे क्या फैदा होगा इसके लोग किसान को देते हैं 11 मैंन की लिज को देते हैं यह लोग अपने दवा पानी उताई सर्मयमत करते हैं मुनाफ़ा होता है कि आम का इहां का डिमॉढ्ड का जया है तब्धाडी लोग यहां पर लेने कि मेरे पर zit लिए चुलर कशी का इलाका सकते हैं यहां पर अधिक तरह कितनी संख्या में अने होगी बड़े पैमानों पड यां बड़े पेमान उपती है, कही किस्म क्याम होगी है, किस्म क्याम है, सब किस्म क्याम है, क्या नाम हुआ है, मेरा नाम हुआ विजयन कुमार के, यहां पर आम का पारवार कर रहा हैं, क्या फाइदा होता है, कितने लीज पे लिए हैं, कितना पे लीज पे लिए हैं, क्या कहीं ह एक हजार से बाड़ा सो पेर हम लोग लीज पेलेते हैं और उसे से हम लोग का आम का कितने किसम काम आपके हैं? दरजन से जादा होता है इसम काम जे से मालडा, जरगालूग और यह लावखास, बमदय, जोसने बहुत परकार काम है डिमांड कैसा है यहां के आम का? दिमांड तो बहुत अच्छी है, यहां का आम का बहुत ज़्यादा पसन करते हैं लोग पशन करते हैं कहां कहां से लोग आते हैं और कहां कहां आप लोग आम सप्लाई करते हैं? यहां से कलकत्ता, बेगुषराय यह सब मतल की बंबय तक याता है यह सवां आज्जार बॉमक 9 अच्छा का साथ इसाव फोका यसी आने आम का आपकर्वार उल्टेक्षा किया नाम है आपका मेरा नाम मुहम्मद संीर कंसा इलेखाए यह बीढ़ागा है। कि हो लुग हुग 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 हुग